तो फाइनली गाइज आप लोगों को बताते हुए मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही है कि मेरा यहाँ पे एक्सिस बैंक का फ्लिपकार्ट Credit Card मेरा यहाँ पे अप्रूव हो चुका है। तो आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं क्या कुछ मुझे यहाँ पे करना पड़ा था। सब कुछ आज के इस एपिसोड में आप लोगों को बताऊंगा कि मेरा ये कार्ड जो है बिना इनकम प्रूफ के, बिना किसी डॉक्यूमेंट के मेरा यहाँ पे आसानी से मेरा यहाँ पे अप्रूव हो चुका है और मेरा यहाँ पे कुछ ही दिन के अंदर मेरा कार्ड यहाँ पे रिसीव हो जाएंगे। और इस कार्ड पे क्या लिमिट मिला है और मैंने कौन सा यहाँ पे जो है प्रोसेस को फॉलो किया था जिसके मदद से ये कार्ड मुझे यहाँ पे मिला है, सब कुछ आप लोग जान लीजिए ताकि आप लोगों को भी सिर्फ तीन महीने के अंदर ही ये कार्ड आपको मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप लोग यहाँ पे इनकम प्रूफ के माध्यम से अगर आप लोग अप्लाई करेंगे तो आपको ये कार्ड कभी नहीं मिलेगा। तो कैसे क्या है सारा कुछ आज के इस एपिसोड में आप लोगों को बताऊंगा, लाइव में दिखाऊंगा कि किस तरह से क्या करना पड़ता है। तो सब कुछ आप लोग ध्यान से समझ लीजिए ताकि आपके मन में जो भी डाउट है वो पूरी तरह से क्लियर हो सके। तो गाइज़ आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, मैं तो यहाँ पे वीडियो शूट नहीं कर पाया था लेकिन आप लोगों को यहाँ पे दिखा रहा हूँ। सबसे पहला ऑप्शन मुझे यहाँ पे ऑफर मिला था, मैंने ऑफर यहाँ पे एक्सेप्ट किया। मेरे पास कई तरह के कार्ड यहाँ पे शो हो रहे थे, तो मुझे यहाँ पे जो है मैंने यहाँ पे Flipkart Axis bank credit card select किया। उसके बाद पर्सनल डिटेल्स मेरा यहाँ पे बैंक से फेस कर लिया गया। उसके बाद इनकम डिटेल्स में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि क्या कुछ मैंने यहाँ पे टाइप किया था। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे जो है सेल्फ एम्प्लॉय ऑटोमेटिक यहाँ पे मेरा यहाँ पे सेटअप आया था। फिर यहाँ पे बिजनेस इनकम मैंने यहाँ पे लगाया, उसके बाद एग्रीकल्चर दे दिया। बस ये एक सिर्फ एक कंपलसरी होता है, आप लोग को यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। अगर आपका प्री अप्रूव ऑफर में होगा तो ये कार्ड आपको आसानी से यहाँ पे सिर्फ आपको यहाँ पे पूछा जाता है, आपका यहाँ पे कोई वेरिफिकेशन नहीं होता है। तो आप लोगों को ये चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। उसके बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे ये इनकम डिटेल्स सबमिट किया, उसके बाद रिव्यू डिटेल्स हुआ, उसके बाद मेरा यहाँ पे ये मैसेज मुझे मिल गया इंस्टेंट कि मेरा यहाँ पे कार्ड जो है प्री अप्रूव ऑफर में यहाँ पे मेरा कार्ड था और ये कार्ड मेरा अप्रूव हो चुका है। उसके बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का मुझे यहाँ पे मैसेज मिला है और अभी इंस्टेंट, और मैंने रात में अप्लाई किया था और अभी का ये कुछ अपडेट मैं आप लोगों के सामने मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। ये देख सकते हैं, your Axis bank credit card application reference is approve and card will be delivered shortly. तो गाइज मैंने आप लोगों को यहाँ पे लाइव में दिखाया कि ये कार्ड मुझे प्री अप्रूव ऑफर में मिला है। और अब मैं आप लोगों को यहाँ पे लेके चलता हूँ एक्सिस बैंक के पोर्टल पे, यानी कि एक्सिस बैंक के एक्सिस ऐप का जो एक मोबाइल वर्जन है वो मैं आपको ओपन करके यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पे क्या कुछ यहाँ पे फॉलो किया था, किस तरह से मुझे यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन मेरा यहाँ पे सबमिट हुआ, किस तरह से क्या हुआ, सब कुछ आप लोग यहाँ पे लाइव में देख लीजिए। तो ये रहा गाइज, यहाँ पे देख सकते हैं अभी मेरे अकाउंट में ये मेंटेन बैलेंस नहीं है, तो मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे पूरा स्टेटमेंट दिखाना चाहूँगा। ये एक हफ्ते का स्टेटमेंट आप लोगों को दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाए कि क्या कुछ मैंने यहाँ पे किया था। तो गाइज़ मुझे यहाँ पे लगा कि ट्रांजैक्शन बेस पे ही कार्ड मिलता है, क्योंकि मैंने H D F C bank का भी कार्ड लिया था, तो मैंने यहाँ पे ट्रांजैक्शन हाई कर दिया, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं उनचास हज़ार रुपये मेरा यहाँ पे क्रेडिट हुआ, पैंतालीस हज़ार मैंने फिर किसी को ट्रांसफ़र किया, उसके बाद दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, इस तरह से मेरा ट्रांजैक्शन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा ट्रांजैक्शन यहाँ पे हुआ है। यानी कि एवरेज बैलेंस अगर आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँ तो एवरेज में मेरा बैलेंस यहाँ पे गाइस करीब पाँच हज़ार से ऊपर ही मेंटेन था, लेकिन मेरा यहाँ पे जो है ट्रांजैक्शन काफ़ी ज़्यादा हो रहा था और ये कार्ड मुझे ट्रांजैक्शन बेस पे मिला है।
और अभी आप लोगों को Credit Card के सेक्शन पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे क्या शो होता है आप लोग यहाँ पे देख लेना। तो जैसे यहाँ पे मैं आप लोगों के सामने मैं यहाँ पे Credit Card पे क्लिक करूँगा तो Credit Card पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या कुछ डिटेल्स अभी यहाँ पे अपडेट हो रहा है। तो थोड़ा समय लग रहा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये देख सकते हैं गाइज मेरा यहाँ पे कार्ड का यहाँ पे जो है कार्ड नंबर यहाँ पे मेरा इशू हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं ऊपर में लिखा हुआ है। और यहाँ पे स्टेटस नॉट अवेलेबल, यानी कि अभी जो है अंडर प्रोसेस वर्क चल रहा है। मेरा कार्ड यहाँ पे जो है प्रिंटिंग प्रोसेस में है, जैसे मेरा कार्ड यहाँ पे अब प्रिंट हो जाता है तो यहाँ पे मुझे शो होने लगेगा डिजिटल कार्ड। तो गाइज़ मुझे ये उम्मीद है कि आप लोग यहाँ पे सब कुछ समझ गए होंगे। और आप लोगों को यहाँ पे मैं कुछ टिप देना चाहूँगा। अगर आप लोग इनकम बेस से आप लोग कार्ड अप्लाई करते हैं किसी भी बैंक का, तो आप लोगों को यकीन मानिए कि आपका कार्ड यहाँ पे अप्रूव नहीं होगा, आप लोग का एप्लीकेशन बार बार डिक्लाइन हो जाएगा। और मैं अपने बारे में अगर आपको बताऊं तो मेरा करीब पाँच से छः बार ये एप्लीकेशन डिक्लाइन हो गया था। मैं इनकम प्रूफ भी शो कर रहा था, आईटीआर भी है मेरे पास, सैलरी स्लिप भी मैंने दिया था, लेकिन मेरा कार्ड अप्रूव नहीं होता था। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया, सिर्फ पाँच हज़ार पे मेंटेन किया, उसके बाद मैंने यहाँ पे ट्रांजेक्शन अपना हाई कर दिया। सिर्फ यहाँ पे पैसा यहाँ पे लेन देन करना स्टार्ट कर दिया, एटीएम यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे एक स्पेसिफिक अमाउंट मेरा यहाँ पे मेंटेन था। उसके बाद गाइज आप यकीन मानिए, आप तीन से चार महीने के अंदर आपको यहाँ पे प्री अप्रूव ऑफर में कार्ड आपको मिलना ही मिलना है। आप लोग अपने मन के मुताबिक आप यहाँ पे कार्ड ले सकते हैं। और लिमिट की बात करें गाइज तो आप लोग स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं, मेरा यहाँ पे लिमिट इकतालीस हज़ार पे यहाँ पे दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम नहीं है, काफ़ी ज़्यादा हाई भी नहीं है, बस एक नॉर्मल अमाउंट है। और आने वाले समय में होगा तो ये लिमिट इंक्रीज होगा तो आप लोग को बताऊँगा किस तरह से क्या होता है। तो गाइज़ इस तरह के और भी अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए, आप लोगों को अगर किसी तरह की कोई और जानकारी चाहिए तो आप comment के माध्यम से मुझसे कोई सवाल पूछ सकते हैं। और इस तरह के अगर आप लोगों को कोई सवाल है जो कि आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हो या फिर आप Instagram पे डीएम करके कोई भी सवाल मुझसे आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों।